नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oneplus nord 2 mobile है आपके पास या कोई और मॉडल है तो उसमें आप fingerprint लॉक कैसे सेट कर सकते हैं। तो मोबाइल में अगर आपने पैटर्न लॉक पासवर्ड ही अगर सेट कर रखा है तो ठीक है, अदरवाइज़ यहाँ पे पहले आप पैटर्न लॉक सेट कर लेंगे या स्क्रीन लॉक, ठीक है, इस टाइप से। अब आपको चले जाना है यहाँ पे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड fingerprint पे क्लिक करेंगे। जो भी आपके फ़ोन का पैटर्न पासवर्ड है वो ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे आपको स्क्रीन पे अपना फिंगर जो है टच करना है, इस टाइप से वाइब्रेशन होने पे छोड़ना है और ऐसे आप अपनी फिंगर को गोल गोल घुमा के आप टच करेंगे। ये हो चुका है और डन पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे फेस लॉक इनरोल करने के लिए बोल रहा है, हम बाद में करेंगे तो कैंसिल पे क्लिक कर देंगे। और आप देख सकते हैं fingerprint वन आपका ऐड हो चुका है, डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। दूसरी फिंगर ऐड करनी है तो ऐड fingerprint पे क्लिक कर लेंगे। यूज़ fingerprint फोर पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसे ऐप लॉक के लिए भी यूज़ कर सकते हैं ऑन करके, ठीक है। लेकिन अभी ऐप लॉक सेट नहीं है तो इसलिए सेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, अदरवाइज़ यहाँ पे तुरंत ऑन हो जाता है, ऐप लॉक पूछता है खाली आपसे। इसके बाद बैक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको fingerprint एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको अलग-अलग ऐसे एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं जब आप अपना लॉक खोलते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सुंदर से दिखते हैं ये, ठीक है। तो इतना ही दे रखा है, तो ये आप चाहे तो कोई सा भी लगा सकते हैं। तो मैं ये वाला लगा दूँगी और इसके बाद बैक कर देंगे। तो fingerprint एनिमेशन भी मैंने चेंज कर दिया है। अब यहाँ पे जब मैं fingerprint से अपना ये खोलूँगी तो आप देख सकते हैं एनिमेशन यहाँ पे आपको शो होगा। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।